नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। बिग बॉस सीजन 17 के घर के अंदर बिग बॉस के मेकर्स ने खेला सबसे बड़ा खेल, एक ऐसा खेल खेला जिसकी वजह से यहां पर अब अभिषेक कुमार की मम्मी को मिलने वाला है दोस्तों स्पेशल पावर। जी हां, जिसकी वजह से अब ईशा और समर्थ को लगा है सबसे बड़ा झटका। आइए आप सभी दर्शकों को बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में हम आप सभी दर्शकों के सामने यही बात। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick TV News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। बिग बॉस सीजन 17 के घर के अंदर सबसे बड़ी, अ, यहां पर टास्क चल रहा है और वो टास्क है family week task. Family week task का आखिरी दिन ईशा, समर्थ और साथ ही साथ यहां पर अभिषेक कुमार को सपोर्ट करने के लिए उनके घर वाले आने वाले थे। और ऐसे में यहां पर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से बिग बॉस के मेकर्स ने बदल दिया पूरी तरह से खेल और अभिषेक कुमार की मम्मी को सबसे स्पेशल पावर जो है वो दे दी, ये बात बताएंगे आपको। सबसे पहले बताते हैं यहां पर जो ईशा के जो फादर हैं वो आए फैमिली वीक टास्क में। ईशा अपने फादर को देखकर काफी ज्यादा रोते हुए नजर आई और फूट फूट कर रोते हुए नजर आई, जहां पर ईशा के पापा जो है काफी ज्यादा जो है यहां पर गुस्से में नजर आए। न सिर्फ वो गुस्से में नजर आए बल्कि आपको बताना चाहते हैं दोस्तों यहां पर वो पूरी तरह से बताना चाहते हैं यहाँ पर आपको कि वो काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर गुस्से में नज़र आए। अभिषेक से ना सिर्फ ना ही उन्होंने बात की और ना ही यहाँ पर उन्होंने बात की किसी और से नहीं, बल्कि आपको बताना चाहते हैं दोस्तों यहाँ पर उन्होंने बात की समर्थ से। यहाँ पर अभिषेक से भी बात नहीं की और समर्थ से भी बात नहीं की। ये दोनों लोगों से उन लोगों ने मतलब उन्होंने बात नहीं की, उन्होंने तो हाथ तक नहीं मिलाया, काफ़ी इंसल्ट की, काफ़ी गालियां दी यहां पर ईशा के पापा ने, जिस वजह से समर्थ भी गुस्सा हो गया और अभिषेक भी गुस्सा हो गया। इसके बाद यहां पर समर्थ के पापा आए इसके बाद, और समर्थ के पापा ने अच्छी तरह से welcome किया अभिषेक कुमार को। इसके बाद आपको बताना चाहते हैं यहां आई ई मतलब अभिषेक कुमार की मम्मी, अभिषेक कुमार की मम्मी आई और अभिषेक कुमार अब को देखकर फूट फूट कर रोते हुए नजर आई और अभिषेक कुमार के आंखों में भी लिटरली जो है वो आंसू ही थे यहाँ पर देखकर अपनी माँ को 4 महीनों बाद। तो यहाँ पर ईशा के पापा ने जो यहाँ पर जो हरकत की है, यहाँ किसी और से नहीं बल्कि बताना चाहते हैं अभिषेक कुमार के साथ, वो पूरी तरह से गलत था। अभिषेक कुमार ईशा के पापा से मिलना चाहते थे, मिलना चाहते थे और यहाँ पर उनके पैर छूना चाहते थे, लेकिन उन्होंने तो ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं करवाया। तो ये चीज़ जो है आप सभी दर्शकों को देखने को मिलेगा, जिस वजह से यहाँ पर अब बिग बॉस ने बदल दिया खेल और अभिषेक कुमार की मम्मी को कन्फेशन रूम में बुलाया और अभिषेक कुमार की मम्मी को दी सबसे बड़ी पावर। जी हाँ, अभिषेक कुमार की मम्मी को सबसे बड़ी पावर दी और वो पावर आखिरकार जो है वो किस चीज़ की है तो आपको बताना चाहते हैं, वो पावर है यहाँ पर किसी और की नहीं बल्कि एलिमिनेशन की। जी हाँ, बिग बॉस के मेकर्स ने यहाँ पर ये कहा, अभिषेक की मम्मी से बोला कि आपको ये अधिकार हम देते हैं किसी एक कंटेस्टेंट को इविक्शन करने का, इविक्ट करने का, और आपको ये पावर दिया जा रहा है, आप किसी भी कंटेस्टेंट का नाम ले सकती हैं, चाहे वो नॉमिनेट हुआ हो या नहीं हुआ हो। जिसके बाद यहाँ पर सबसे बड़ा शॉ और सबसे बड़ा यहाँ पर झटका लगने वाला है, यहाँ किसी और को नहीं बल्कि आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, ईशा मालवीय को। जी हाँ, तो अब देखना होगा कि किसे यहाँ अभिषेक की मम्मी जो है इविक्ट करती हैं, ये देखना काफ़ी ज़्यादा जो है वो दिलचस्प रहेगा। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए बिल्कुल भी।